विशाथियों को जहन आज हम बात करते हैं बलकुल भी इसके मत करना क्योंकि अगर आपने स्किप की और थोड़ी भी गलती हो जाती है तो आपको इसका बहुत बड़ा नुक्सान हो सकता है तो सबसे पहली बात करते हैं कि आपकी पहले महीने की पूरी अजाती है दूसरी बात आपको क्या गल्दिया नहीं करना है जिनकी वज़े से सेलली रुक जाती है तो आपको सबसे पहली बात तो जब इस्टेबलिस ब्रांच में आप अपना फॉर्म भरेंगे तो उसमें आपको कोई भी मिस्टेक नहीं करना है डाटा बिलकुल एक्यूरेट देना है डाटा में किसी प्रकार की मिस्टेक नहीं होनी चाहिए आपका एकाउंट नमर सही हो होना चाहिए और तीसरी बात पैन कार्ड नमर सही होना चाहिए पैन कार्ड नमर में कोई मिस्टेक ना हो और आपको जो कैंसल चेक देते हैं उसमें आपका सब सही डेटा होना चाहिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपकी सर्विस बुक में कोई गलती नहीं होने चाहिए उसको आप बहुत ध्यान से बढ़ना चाहिए तो एक घंटे में बढ़ना दो दिन में भढ़ना लेकिन उसमें एक भी मिस्टेक ना हो नहीं तो आपकी सेलरी चार-चाट महीने या एक साल तक भी रुख सकती है तिस्टी इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि सेलरी कित्ती मिलती है तो यह आई आपकी सेलरी इसमें आप देख तकते हैं कि ग्रॉस सेलरी 50,460 में डेडक्षन हुआ है 4,668 रुपे का इस प्रकार नेट सेलरी जो इनहेंड सेलरी है आपकी 45,582 बनी है इस ने उन दोस्तों को सेयर करें जो गवर्मेंट एक्जाम की तेयारी करते हैं मिलते हैं नेस्ट वीडियो में